क्या तुम्हारा पेपर बार बार रिजेक्ट हो रहा है तुमको समझ नहीं आ रहा है कि तुम्हारा पेपर क्यों रिजेक्ट हो रहा है तो आज मैं तुमको गैरेंटेड एक ऐसी चीज बताने वाला हूँ ना जो ना तुमको ना तुमारे सीनियर्स को ना तुमारे गाइड क पता होगा इस research data के बारे में कि कैसे अपने research data को save करना है lifetime के लिए और publication के chance कैसे बढ़ाने है यकीन ना होना तो ये वीडियो देखने के बाद अपने senior से जाके पूछ लेना अपने guide से जाके पूछ लेना ये concepts के बारे में guaranteed नहीं पता होगा और इसको आप जब जान लोगे तो चाया master's में हो चाया PhD में हो चाया postdoc में हो ये lifetime applicable है और इसको जरूर apply करना मुझे भी ये चीज PhD के end में पता चली थी and you guys are very lucky जो तुम अभी ये चीज समझ ले रहे हो वीडियो पूरा देखना चीज को समझना नया concept है शायद तुमारे लिए आप research करते हो चाया master's में चाया PhD में चाया postdoc में आपके पास results आता है आप काम करते हैं और उस results का आप क्या करते हो वो results unique होते हैं because हर आत्मी काम करता है एक ऐसी research पे जो novel हो isn't it हमेशा हम चाहते हैं कि हम कोई ऐसा काम करें जो अभी तक publish नहीं हुआ हो और हम पूरा कोशिश भी वही करते हैं और काम भी वही करते हैं अब आपके हाथ में results हैं आपके हाथ में results आ चुके हैं जो की unique हैं अब आप next step क्या करोगे next step आप उस results को in the form of manuscript change करोगे एक paper बनाओगे proper manuscript method introduction results and discussion conclusion etc. references वगेरा करके और उसके बाद क्या करोगे आप उस paper को submit करोगे आप submit करोगे उस paper को और submit करने के बाद आप जानते हो कि कोई भी journal 2-3-4 महीने से कम नहीं लेता उस paper को review करने में तो हो सकता है आपने first time submit किया वो 2 महीने बाद reject हो जाए मैं तो मान के चलता हूँ 101% होगा अपने paper के लिए कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि मैं अपना हमेशा इस level का paper को इस level में submit करता हूँ यह मेरी एक strategy है शायद आपकी हो या ना हो मुझे नहीं पता अगर नहीं है तो बनाईएगा comment करके मुझे पूछेगा सर यह strategy क्या है please explain the strategies to publish your research work in high impact journal तो मैं next video में समझाऊंगा चलिए तो अब आप क्या करते हो paper को submit करते हो हो सकता है तीन महीने बाद वो paper reject हो जाए फिर आप next journal में submit करोगे हो सकता है वो भी reject हो जाए किसमत अच्छी होई तो हो सकता है तीसरे journal में वो accept हो जाए या फिर उसमें भी accept ना हो वहाँ भी reject हो जाए और यह process करते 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 आपको 6 महीने 7 महीने 6-7 month I think हो सकता है maybe more than that वो waste हो जाए तो आपने वो काम किया था 2022 में and now you are going to submit this work in 2023 जैसे ही आपने submit किया वहाँ से comment आया कि now your paper your work is not unique it cannot be published हुआ क्या आपने चेक किया तो same work already published हो गया 4 महीने 6 महीने पहले ऐसा बहुत जादा होता है क्योंकि हो सकता है तुम जो काम कर रहे हो वो कोई दूसरी lab में भी काम हो रहा हो और वो आपसे speed up में हो और वो किसी journal में publish कर दें तो आपकी अगर finding already कहीं publish हो गई so your work your efforts will be wasted उसको बचाने के लिए क्या करना है उसको बचाने के लिए concept है preprint का चलिए मैं आपको दिखाता हूँ धान से सुनिएगा एक भी step miss मत करना इसके फाइदे बहुत ज़्यादा है यह है preprint.org आपने reprint सुना होगा यह है preprint preprint का मतलब क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ कुछ भी confusion हो comment कर लेना यह तुमारी safety के लिए because आप research में हो you must have some unique data and if you don't have then you will have data in the future चाहे वो master's का हो चाहे पीएसडी का हो and PhD का data इतना important होता है जब एक बार वो data अगर आपके third year में जाते जाते जो आपने तीन साल काम किये हैं वो already web पे publish हो जाए आपके third year के end में तो आपका काम पूरा waste हो जाता है and I have seen these type of things through some of the research scholar in our university तो उसको बचाने के लिए आपको क्या करना है that is the preprint ये कोई एक individual सिर्फ एकलोता नहीं है preprint में क्या होता है जो आपने manuscript बनाई है आपको submit कर देना है इनके अंदर इसके अलावा भी और preprint organizations है मैं आपको दिखाऊंगा but concept समझ लो जब आप इसके अंदर अपने paper को submit कर दोगे see this submission moderation moderation मतलब editors just carry out initial check वो just देखेगा कि आपकी manuscript proper है की नहीं review नहीं करेगा कोई review नहीं होगा archived and online तुरंत वो paper को online कर देगा immediately वहाँ पर citation और open for comment चला जाएगा मतलब आपने एक word file paper के form में इनको submit की और ये इस तरीके से ये देखिए ये हमारे एक जानने वाले ही है उनका जो reprint है ये अभी आया है और ये paper नहीं है this is not a paper मगर आपको यहाँ पे DOI digital object identifier भी मिल जाएगा और आपको citation भी मिल जाएगा अब क्या होगा ये reprint इस author ने यहाँ submit करके online कर दिया मतलब आपने अपना data जो भी finding है वो online कर दी अब अगर suppose कोई इस topic पे काम कर रहा है तो वो अगर वो आपने पहले online कर दिया यानि अपने काम को patent कर वा लिया अब यह same work कोई और करेगा भी तो उसका published नहीं होगा क्यों नहीं होगा because if somebody will publish their paper in any journal तो journal check करेगा किया इसका result unique है तो उसको आपका preprint मिल जाएगा जो आपने 2022 में काम किया था Got it? Did you understand? आपने 2022 December में यह work ready किया but till date आपका paper published नहीं हुआ आपने preprint में इसको online डाल दिया and now अगर आपका next एक साल तक भी paper published नहीं होता है but nobody has right कि इस work को reproduce करके इस form में publish कर दे क्यों क्योंकि आपने already web पे बता दिया है कि यह काम आपने किया है and these are your findings यहाँ पूरा का पूरा paper होता है मैं आपको दिखा देता हूँ example तो इससे यही फायदा होगा कि जब भी आप submit करोगे तो reviewer देखेंगे अरे वाई इन्होंने एक साल पहले ही preprint submit कर रखा है और कोई और यह देखें यह as it is word file है without editing इन लोगों ने काम किया है अभी किसी journal में publish नहीं हुआ है यह देखें यहाँ क्या लिखा है not peer reviewed यह peer reviewed नहीं है just इन्होंने submit किया और उन्होंने तुरंट उसको online कर दिया क्यानि आप किसी को अगर site भी करना होगा तो वो यहाँ से कर सकता है इसके पास सारे results हैं यह देखिए यह सारे results as it is इसने online कर दिये तो यह काम आपको जरूर करना है वरना होगा क्या जब आप submit करने जाओगे तो आपके papers reject होंगे कोई दूसरा उसको काम करेगा और वो उसका देखिए अब मैंने यह सर्च किया तो यहाँ preprint में आ रहा है बट यह paper अभी online accept किसी भी journal में नहीं हुआ है हो सकता है वो लोग time ले कोई भी journal वो होता है अब मैं आपको दूसरी preprint की agencies दिखा देता हूँ जिसको देखने के बाद आपको समझ में आएगा कि आपके काम की कोई है की नहीं देखिए इस सबसे common है AR, XIV, Arvix Physics, Chemistry, Computer Science Quantitative Biology को Finance Act ऐसे discipline जो हैं वो Arvix के अंदर डाल सकते हैं यह इसका URL है ओवर 1.5 million papers इसमें सम्मिट होते हैं उसके बाद आप original कहीं भी सम्मिट कर सकते हो यह यहाँ पर online रहेगा So this is one of the largest and oldest preprint repository since 1991 उसके बाद BioRevix है यह भी बहुत अच्छी repository है biology के लिए एक लाख पचास हजार paper इसके अंदर भी है Cameravix है Camarix यह chemistry की है तो सिर्फ chemistry के जो लोग है वो यहाँ जा सकते हैं ऐसे earth science के health science के multi-disciplinary psychology social science sport science यानि आपको क्या काम करना है जो भी आपका paper final हो चुका है तो journal में submit करने से पहले यहाँ submit करके उसको online कर दो और दुनिया को बता दो कि मैं यह काम कर चुका हूँ तो होगा क्या जो पहले-पहले काम करेगा वो पहले-पहले हाथ उठा देगा कि भाई मैंने यह काम कर दिया journal हो सकते कोई भी journal उसको accept करेगी उससे उसका कोई लेना देना नहीं है वो pre-print होता है तो कैसा लगा यह concept और I guess आपको शायद इसके बारे में नहीं पता होगा और अगर पता था तो यार बहुत अची बात है मुझे comment में जरूर बताना तो मुझे समझ में आएगा आप लोगों में से कितने लोग को यह चीज पता है और दूसरे लोगों से जाके जरूर पूछना कि सर इसके बारे में आपको पता है क्या हमको ऐसा करना चाहिए pre-print pre-print के फाइदे क्या है नुकसान क्या है मैंने आपको बता दिये benefit इव benefit है कोई भी नुकसान नहीं है pre-print submit करने मगर आपको लगता है कि कोई नुकसान है तो मुझे comment करो मैं आपके doubts clear करने के लिए 24-7 बैठा हूँ thank you so much for watching do not forget to subscribe to the channel hit the like button और pre-print जरूर submit करना thank you